Hello friends, मेरा नाम अदिती जा है, आज हम सा का रियाज करेंगे, यह सबसे बेसिक रियाज है जो किसी भी लेविल अफ सिंगर को अच्छे से करना चाहिए अगर कोई हमें गाना गाने बोलता है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं? हमिंग करते हैं या आकार करके अपना सूर मिलाते हैं इसका मतलब हम सा लगाते हैं सा स्वर हर स्केल के पहले नोट को बोलते हैं सा लगा के ही हम अपना सूर मिलाते हैं और आगे गाना शिरू करते हैं इसलिए इसका पक्का होना बहुत जरूरी है इसके regular रियाज से हम अपने सुरों को पक्का कर सकते हैं अपनी गाईकी में बहुत improvement ला सकते हैं आज हम सा का रियाज 7 steps में करेंगे humming, e-car, u-car, a-car, o-car, a-car और फिर सा रियाज शुरू करने से पहले हम इसके techniques के बारे में कुछ जानेंगे किसकी techniques के क्या importance है humming का रियाज हम क्यों करते हैं humming का रियाज करने से हम अपने breath को hold करना सीखते हैं याने हम अपने सुरों को hold करना सीखते हैं e-car, u-car, वगेरा का रियाज करने से हमारे शब्दों में clarity आती है जब हम कोई गाना गाते हैं तो actually हम अपने सुरों को शब्दों में गारे होते हैं तो इसके regular रियाज से हमारे सुर पक्के लगेंगे बहुत simple सी बात है जब हम कोई exercise शुरू करते हैं तो हम सबसे पहले warm up करते हैं तो humming, e-car, u-car वगेरा साथ से जाने से पहले हमें जरूर करना चीए यह warm up का काम करता है इससे हमारा जो सा है उसमें एक अलग clarity होगी वो हमें सुर अच्छे से समझ में आएंगे तो चलिए, अब हम अपना रियाज शुरू करते हैं तो आप तानपूरा पे अपना scale सेट कर ले अगर आपके पास तानपूरा नहीं है तो आप तानपूरा ड्रोइड बोल के एक app है यह free app है जो easily आपको smartphone पे आप डाउनलोड कर सकते हैं इसका link मैंने नीचे आपके साथ शेर किया है आप इसे डाउनलोड करें और उस पे अपना scale सेट कर ले मैंने metronorm का भी यूज किया है beats के लिए इसका भी app आपको easily मिल जाएगा जिसका link मैंने नीचे शेर किया है अगर आप metronorm app नहीं यूज करना चाते हैं तो आप finger पे भी counting कर सकते हैं आप harmonium पे भी अपने scale का साथ पकड़ के रियास कर सकते हैं keyboard यूज कर सकते हैं मैंने C sharp का scale लगाया है जिसे काली एक या black one भी कहते हैं आप अपना scale लगा के रियास कर सकते हैं आज इस वीडियो में आप मेरे साथ रियास करेंगे हम हर एक exercise या हर एक step को 5 times करेंगे 16 beats या 16 seconds हम hold करेंगे 4 seconds का relaxation या break लेंगे for example पहला जो exercise है वो humming का है तो हम humming करने वक्त 16 seconds या 16 beats हम humming को hold करेंगे और 4 seconds का relaxation लेंगे प्रेक लेंगे इस तरह हमें 5 times करना है तो हर exercise हम 5 times करेंगे आप चाहें तो जादा देर तक भी hold कर सकते हैं जैसी आपकी शमता है उसके हिसाब से तो चलिए रियाज शिरू करते हैं सबसे पहले हमिंग से शिरू करते हैं हम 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 झाल next exercise ikar yi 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 ये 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 कर दो झाल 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 आ आ, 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 साँ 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 सा